हेलो जी, नमस्ते, Har Har Mahadev. स्वागत है आपका चैनल पे। हम लोग आपको पिछले वीडियोस में रामेश्वरम मंदिर दिखा कर आए थे। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप लोग रामेश्वरम आ रहे हैं तो और कौन-कौन से इम्पोर्टेंट मंदिर और चीज़ें हैं जो आपको डेफिनेटली एक्सपीरियंस करनी चाहिए रामेश्वरम आकर। तो इस वीडियो के थ्रू आप अपनी कंप्लीट आइटनरी प्लान कर पाएंगे और कितने दिन का आपको स्टे करना है रामेश्वरम में उसका भी आइडिया आपको अच्छे से लग जाएगा।
इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं अरुलमिगु रामनाथ स्वामी मंदिर, अग्नि तीर्थम, फेरी राइड, पंचमुखी हनुमान मंदिर, रामपदम मंदिर, राम तीर्थम, सीता लक्ष्मण तीर्थम, डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी का घर, उनका मेमोरियल, विलोंदी तीर्थम, dhanushkodi, विभीषण मंदिर और pamban bridge. तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो रामेश्वरम आने का प्रमुख कारण है यहाँ का मेन मंदिर जो कि है अरुलमिगु रामनाथ स्वामी मंदिर, जो कि जेकेआर रिजॉर्ट से करीब ढाई किलोमीटर दूर है और आप आराम से दस मिनट में यहाँ पहुँच जाएंगे। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो बता दें कि रामेश्वरम चार धामों में से एक है। बाकी तीन धाम हैं बद्रीनाथ, जगन्नाथपुरी और द्वारका, और ये बारह ज्योतिर्लिंगों में से भी एक प्रमुख ज्योतिर्लिंग है। साउथ इंडिया के जैसे टेम्पल्स का एक बेसिक स्टाइल होता है जिसके अंदर आपको चार गेट्स होते हैं, वही सेम स्टाइल रामेश्वरम मंदिर का भी है। और जो मेन एंट्रेंस होती है वो ईस्ट द्वार से होती है। कैब्स आपको ईस्ट द्वार के पास छोड़ देती है, वहां से आपको करीब ढाई सौ मीटर का वॉक करके जाना होता है। अगर आप किसी बजट होटल में रुके हैं जो कि मंदिर से दूर है तो आप चिंता मत कीजिए, पूरी रामेश्वरम में बहुत सारे ऑटोज मिलते हैं, इंडिविजुअल और शेयर्ड, जो आपको इजीली मंदिर के पास उतार देंगे। मंदिर के टाइमिंग्स के बारे में आपको बता दें तो सुबह साढ़े पाँच बजे मंदिर के दर्शन आपको खुल जाते हैं, जो दिन में एक बजे तक रहते हैं। फिर लंच के बाद साढ़े तीन बजे से लेकर शाम के नौ बजे तक आप मंदिर में दर्शन कर सकते हैं। एंट्री चार्जेस नहीं है। और आपको बता दें कि मोबाइल और कैमरा ले जाना अंदर हालांकि बिल्कुल अलाउड नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोगों ने बहुत लोगों को देखा था जो अंदर ले जा रहे थे। हालांकि आपको बता दें कि चेकिंग ज़रूर होती है एंट्री गेट पे। मंदिर के बाहर आपको चप्पल रखने का और लॉकर का प्रबंधन मिल जाता है काफ़ी शॉप्स पे। हालांकि ये एक मुफ्त सेवा है, लेकिन अगर आप चलते वक्त अपनी तरफ से कुछ दान देते हैं तो ये उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। मंदिर में जो शिवलिंग है उनकी मान्यता के बारे में आपको बता देते हैं। ऐसा बोला जाता है कि प्रभु श्री राम ने साक्षात इस शिवलिंग की पूजा की थी, इसीलिए ये इतना ज़्यादा स्पेशल है।
इसके पीछे भी दो कहानियां हैं। ऐसा बोला जाता है कि जब आप श्री राम युद्ध के लिए जा रहे थे तो तब उन्होंने महादेव से प्रार्थना की थी और युद्ध में विजय प्राप्ति की थी। और दूसरी कथा के अनुसार जब प्रभु श्री राम लंका से वापस आ रहे थे तब उन्होंने जो उन्होंने एक रावण वध किया था, जो कि एक ब्राह्मण थे, उसकी पाप मुक्ति के लिए शिवलिंग की यहाँ पे स्थापना करके उसकी पूजा की थी। मंदिर के अंदर बाईस तीर्थम यानी बाईस कुएं भी हैं। जब आप मंदिर में एंट्री करेंगे तो पहले आपको अपने ऊपर जल डलवाना है इन कुओं से, जिसकी सेपरेट टिकट पचास रुपए की है, और उसके बाद आप कपड़े चेंज करके अंदर मेन कॉम्प्लेक्स मंदिर में दर्शन करने जाते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे अग्नि तीर्थम, जो कि मंदिर के एकदम सामने है। अग्नि तीर्थम का नाम कैसे पड़ा, इसके पीछे भी दो मान्यता है। पहला, जैसे हमने आपको बताया कि रावण जो कि ब्राह्मण भी थे, जिनका वध करने के बाद श्री राम जी जब यहाँ पे आए तो अपने पापों से मुक्ति पाने के लिए उन्होंने जब इस सागर में स्नान किया, तभी से इस पॉइंट पे अग्नि तीर्थम कहलाया गया। और दूसरा कि जब सीता मैया की परीक्षा ली गई तो अग्नि ने अपने आप को इम्प्योर माना और जाके इन पानी में, इस समुद्र में जब उन्होंने डुबकी लगा के अपने आप को अपने पाप से मुक्ति पाई, उसके बाद से इस पॉइंट को अग्नि तीर्थम कहते हैं। और अग्नि तीर्थम के एकदम सामने है महाकाली मंदिर। ऐसा बोला जाता है कि इस पूरे रामेश्वरम आइलैंड को आठ महादुर्गा प्रोटेक्ट करती हैं, उनमें से एक है यह मंदिर भी।
तो हमारे मंदिर के दर्शन हो गए हैं और मंदिर के आसपास बहुत सारे मंदिर हैं जो आपको कवर करने चाहिए। उसमें से एक है जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं, श्री उज्जैनी महाकाली मंदिर। इस मंदिर के यहाँ लिखा गया है कि ये जो मंदिर है ये अग्नि तीर्थ के पूरे पूरा जो शोर है उसके ऊपर है। और ये जो रामेश्वरम आइलैंड है इसको आठ महादुर्गा प्रोटेक्ट करती हैं और जिनमें से एक टेम्पल ये भी है।
इसके बाद है मोस्ट एक्साइटिंग फेरी राइड, जो एकदम मंदिर के सामने होती है। चलिए अब आपको उसके एक्सपीरियंस पर लेके चलते हैं।
तो हम लोगों ने टिकट्स ले लिए है और अभी देखते हैं आगे का सफ़र कैसा रहेगा। राइड अगर अच्छी लगी, वैसे हम लोगों को आगे कन्याकुमारी में भी करनी है, बट हम लोगों ने सोचा क्यों ना यहाँ का भी एक्सपीरियंस ले लिया जाए, तो आपको दिखाते हैं। और फेरी करने से पहले आपको लाइफ जैकेट भी मिलेगी जो आपको डालनी है। सो, हम लोगों ने जो है अपनी जर्नी शुरू कर दी है फेरी राइड के लिए, और ये आपको लाइफ जैकेट मिलेगी। और लकीली जो धूप है वो भी चली गई है।
सो, हम लोग बैठ चुके हैं हमारी नाव के अंदर और पूजा जी यहाँ थ्री सिक्सटी चलाती हुई।
हम आपको ये एक्सपीरियंसेस उसी ऑर्डर में बता रहे हैं जिसमें आपको करने में ईज़ होगा। जैसे मंदिर में हम लोगों ने सुबह ग्यारह बजे आए थे हम लोग, तो हमारा एक बजे तक दर्शन कंप्लीट हो गया। उसके बाद हम लोगों के पास लंच में टाइम था, तो हम लोगों ने दो बजे ढाई बजे की फेरी ली। और यकीन मानिए दोपहर के टाइम, हालांकि मेन सिटी में काफ़ी गर्मी होती है, लेकिन इस टाइम पे इस फेरी राइड में हम बहुत ही अच्छा मौसम था और हम बहुत ही एंजॉय कर रहे थे।
तो आपको बता दें कि इस लोकेशन से जो ये फेरी राइड होने वाली है ये up and down five kilometres होगी और पर हेड हंड्रेड रुपीज़ चार्ज किया जाएगा। और भैया बता रहे हैं कि आधा घंटा आपको लगेगा इस ये जर्नी करने में। और अगर बात करें टाइमिंग की तो सुबह अर्ली इन the morning छः बजे से ये फेरी राइड शुरू हो जाती है और शाम के साढ़े पाँच बजे तक रहती है। तो अगर आप early in the morning plan करते हैं तो आप लोगों को सनसेट भी देखने का नज़ारा मिल जाएगा, सॉरी सनराइज़ देखने का टाइम मिल जाएगा। तो अभी जो है हमारी फेरी राइड शुरू हो चुकी है, ऑलमोस्ट फुल है। तो जस्ट मेरे पीछे एक मेनलैंड है जो पॉइंट है लाइक जहाँ तक ये लोग लेकर जाते हैं और अभी इन्होंने बोट को मोड़ना शुरू कर दिया है।
और जब आप ये बहुत ही खूबसूरत फेरी राइड एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं एकदम ब्लू वाटर्स के बीच में, सामने से आपको दर्शन होते हैं रामनाथ स्वामी मंदिर के, और ये एक बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस है। यकीन मानिए कहीं और की बोटिंग एक तरफ, लेकिन ये मंदिर के सामने जो बोटिंग एक्सपीरियंस है ये एकदम मस्ट do है अपनी रामेश्वरम ट्रिप में।
और हम लोगों ने होटल से चेकआउट कर लिया है और अब हम लोग जा रहे हैं पंचमुखी हनुमान जी का टेम्पल देखने।
हालांकि रामेश्वरम एक आध्यात्मिक जगह है और यहाँ पे कितने भी दिन आप प्लान करें कम पड़ेंगे, लेकिन मिनिमम आपको तीन दिन रामेश्वरम के लिए लेकर चलने ही पड़ेंगे। पहले दिन की जर्नी में आप शाम तक पहुँचते हैं, सेकेंड डे आप रामनाथ स्वामी मंदिर के दर्शन करेंगे, उसके बाद वहाँ से फ्री होके फेरी राइड करते हुए आप जो ये बाकी सारे मंदिर हैं लंच के बाद शाम को एक्सप्लोर कर सकते हैं। थर्ड डे आपको dhanushkodi के लिए चाहिए होगा, जैसे कि हम आपको आगे दिखाने वाले हैं। हम लोगों ने अपने जितने ही मंदिर हैं ये नेक्स्ट डे फिर से फ्रेश स्टार्ट किए थे। होटल से पंचमुखी मंदिर की दूरी करीब सात सौ मीटर ही है।
तो रामेश्वरम में जब आप आते हैं तो बहुत सारे प्रसिद्ध मंदिर हैं, उनमें से एक है पंचमुखी हनुमान मंदिर, जहां पर हनुमान जी ने अपने पंचमुख दिखाए थे। अंदर एक मूर्ति है और अंदर एक बहुत बड़ा फ्लोटिंग स्टोन है जिसके ऊपर श्री राम लिखा हुआ है, और वैसे ही फ्लोटिंग स्टोन से राम सेतु बन के वो लोग आगे तक गए थे। तो काफ़ी अच्छा है देख के, वो जो इतना बड़ा पत्थर हवा में रहता है, बहुत अच्छा लगता है देख के, आपको भक्ति का प्रूफ है वो।
इसके बाद हम लोगों ने रुख किया उस मंदिर में जहाँ पे श्री राम जी के पद चिन्ह है।
तो अभी हम लोग निकल चुके हैं हनुमान जी के पंचमुखी मंदिर से उस जगह पर जहां पर श्री राम जी के पद चिन्ह के निशान है। तो दिखाते हैं आपको वो भी जगह।
ऐसा बोला जाता है कि प्रभु श्री राम जब लंका के रास्ते पे गए तो उन्होंने यहीं पर अपना ठहराव किया था, क्योंकि ये थोड़ी ऊंचाई के ऊपर है। यहाँ से आपको सारा जो तीन सौ साठ डिग्री व्यू है वो देखने को मिलता है। तो उन्होंने एस्टिमेट लगाया था कि लंका तक जाने का जो रास्ता है वो क्या होने वाला है, क्या उनके आगे चैलेंजेस आने वाले हैं। पंचमुखी हनुमान मंदिर से रामपदम मंदिर का डिस्टेंस करीब ढाई किलोमीटर का है और आप इसको दस मिनट में कवर कर लेते हैं।
तो अब हम आपको दिखा रहे हैं रामेश्वरम में एक वो पॉपुलर मंदिर जहाँ पे श्री राम प्रभु के पद चिन्ह है। तो राम पदम मंदिर है, तो चलिए चलते हैं। तो जो ये मंदिर है ये एकदम टॉप के ऊपर है और रामेश्वरम में ऐसे बोलते हैं कि अगर आपको बहुत अच्छी जगह पे सनसेट या सनराइज़ देखना है तो ये बहुत अच्छी लोकेशन है उसके लिए। ऑफ कोर्स रिलीजियस इम्पैक्ट तो हम बता ही नहीं सकते हैं कितनी कितनी इम्पॉर्टेंट है ये जगह। तो चलिए फ़िलहाल ऊपर चलते हैं और देखते हैं कहाँ तक आप लोगों के लिए हम दिखा सकते हैं। मंदिर बहुत सुंदर लग रहा है दूर से ही, बड़ी अलग सी फील है एकदम टॉप के ऊपर। तो मंदिर के बाहर भी खाने को सबसे अच्छी चीज़ें यहाँ पे जो हेल्दी चीज़ें हैं खाने के लिए हर जगह आपको मिलेंगी। आम, कच्ची क्यारी, वाटरमेलन और बहुत अच्छा पाइनएप्पल, इतना अमेजिंग मीठा है यहाँ पे। बेर देखिए, देखिए कितना खूबसूरत व्यू है यहाँ से, एकदम टॉप के ऊपर है और यहाँ से पूरा आपको रामेश्वरम कितना सुंदर हरा है, खूबसूरत है, देखने को मिलता है।
अंदर प्रभु श्री राम के पद चिन्ह बना रखे हैं लोटस के फूल के ऊपर।
तो रामेश्वरम का जो मेन मंदिर है रामनाथ स्वामी मंदिर, आपको यहाँ से भी नजर आ रहा है क्योंकि ये बहुत ऊंचाई के ऊपर बना हुआ है। हालांकि आपको ऐसे कोई खास चढ़कर नहीं आना है, बट ये जो पूरा शहर समतल पे है उससे थोड़ा सा स्लोप के ऊपर ही मंदिर है।
हालांकि मंदिर उतना अच्छा मेंटेन नहीं है जितना इसको मेंटेन कर सकते हैं, ये देखकर हमें थोड़ा सा दुख हुआ था। तो चलिए अगले पड़ाव की तरफ चलते हैं जो कि है राम तीर्थम।
और यहाँ पर सारे आपको हेल्दी खाना ही खाने को मिलेगा, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और अभी हम आप लोगों को लेकर जा रहे हैं राम जी के तीर्थ पर और रामकुंड आपको देखने को मिलेगा।
और ऐसे आपको यहाँ पे राम तीर्थम, लक्ष्मण तीर्थम, सीता तीर्थम तीनों चीज़ें मिल जाएंगी। ऐसा बोला जाता है कि इस कुंड में राम जी ने नहाए थे।
तो चलिए राम तीर्थ के भी दर्शन हो गए हैं। तो चलिए अभी तक आपको राम तीर्थ दिखाया है, अभी आपको लक्ष्मण तीर्थम दिखाते हैं और उसके बाद सीता तीर्थम दिखाएंगे, जो कि सब रामेश्वरम में ही पड़ते हैं और बिल्कुल आसपास ही हैं। आपको बता दें कि यहाँ मंदिर के जो मेन द्वार हैं वहाँ पर रिकॉर्डिंग अलाउड नहीं है, इसलिए हम लोग आपको अंदर का नज़ारा नहीं दिखा सकते। और लक्ष्मण तीर्थम के सामने ही आपको देखने को मिलेगा सीता तीर्थम, और अभी हम लोग वहीं जा रहे हैं। और ये सामने है सीता तीर्थम, और काफ़ी पीसफुल जगह है ये भी, तो जब भी आप रामेश्वरम आए तो यहाँ पर आने का भी प्लान कर सकते हैं।
तो अब चलते हैं डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी के घर पे, जो कि रामेश्वरम में ही है।
और राम तीर्थम कवर करने के बाद आप लोग आ सकते हैं अब्दुल कलाम जी का घर देखने। जी हाँ, जो हमारे राष्ट्रपति जी थे और एक महान व्यक्ति भी थे, तो उनका घर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बाहर से, क्योंकि अंदर रिकॉर्डिंग अलाउड नहीं है।
तीर्थम के बाद जब आप डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी के घर की तरफ आएंगे तो वहाँ का डिस्टेंस करीब साढ़े सात सौ मीटर का है और यह डिस्टेंस जे के आर रिजॉर्ट से डेढ़ किलोमीटर का है।
अभी हम लोग खड़े हैं महान व्यक्तित्व के इंसान जो हमारे राष्ट्रपति जी थे, अब्दुल कलाम जी के घर के बाहर।
और ये इनका पुराना घर है जहाँ पे उन्होंने बर्थ लिया था और पंद्रह अक्टूबर नाइनटीन थर्टी वन में, और इसी घर के अंदर उनके बड़े भाई एक सौ चार इयर्स तक जिए हैं। तो Rameshwaram is just not about history, our culture, it is also about our recent present, जिसमें मिस्टर कलाम जी ने यहाँ पे, एंड एक बहुत ही फैक्ट बोलना चाहूँगी कि वैसे तो ये पूरा का पूरा एरिया काफ़ी मुस्लिम एरिया है, ऑटो ट्रैवलर सब लोग हैं, बट उनको जो हिंदू कल्चर के बारे में नॉलेज है वो बहुत अच्छा है। आपको बहुत अच्छे से गाइड करेंगे, बिल्कुल आपको कल्चरल डिफरेंस फील नहीं होगा यहाँ। तो एकदम कलाम जी के घर के बाहर यहाँ पे एक सीशेल म्यूजियम भी है और आज मॉल है जिसमें आप शॉपिंग कर सकते हैं, और एकदम उसके सामने शॉप्स भी हैं जिसके अंदर पर्ल का बहुत सुंदर डिज़ाइन है। तो वैसे तो आपको सब जगह पे ही शॉप्स मिल जाएंगी जहाँ पे आपको she sales और जो पूजा का सामान है मिल जाएगा, लेकिन इनके सामने हाउस ऑफ कलाम के एकदम रजिस्टर्ड कलाम सीशेल मार्ट है जिसके अंदर आपको बहुत वैरायटी के शंख, पूजा सामग्री सब मिल जाएगी। डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी के घर से जब आप आगे निकलेंगे तो साढ़े चार किलोमीटर आगे आपको बहुत ही सुंदर ए पी जे अब्दुल कलाम मेमोरियल भी दिखाई देगा, जो कि बिल्कुल मेन रोड पर ही पड़ता है।
और अब हमने अपना सफ़र शुरू कर दिया है डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी का जो मेमोरियल है यहाँ रामेश्वरम में, वहाँ के लिए। वहाँ से भी आपको नज़ारे दिखाएंगे, तो चलिए चलते हैं। और मेरे जस्ट पीछे है डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम जी का मेमोरियल। आपको बता दें कि अंदर कैमरा ले जाना अलाउड नहीं है, तो हम लोग आपको बाहर से इसका व्यू दिखा रहे हैं और हम लोग अंदर जाकर देखेंगे।
डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम के बाद अब हम जाएंगे विलोंदी तीर्थम, जो कि वहां से दो पॉइंट दो किलोमीटर दूर है।
तो अभी हम लोगों ने अपना सफ़र शुरू कर दिया है विलोंदी तीर्थम के लिए, जो कि रामेश्वरम में ही पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कि रामेश्वरम में काफ़ी ज़्यादा तीर्थ हैं, तो आप लोग जब भी आएँ टाइम लेकर ही आएँ, क्योंकि तभी उस जगह को एक्सप्लोर करने का मज़ा है। और हम लोग पहुंच गए हैं हमारे नेक्स्ट तीर्थम पर।
रामेश्वरम में जितने भी पॉइंट्स हमने रामनाथ स्वामी मंदिर के अलावा देखे, हम आपको हाईलाइट करना चाहेंगे कि हमारा पर्सनल फेवरेट है विलोंदी तीर्थम, क्योंकि इसकी लोकेशन इतनी ज़्यादा सैनिक है जैसे कि आप आगे देख पाएंगे।
और ऐसा कहा जाता है कि ये जो तीर्थ है ये भगवान श्री राम ने इसलिए बनाया था क्योंकि सीता माँ को प्यास लगी हुई थी, तो भगवान श्री राम ने जो अपना तीर है वो सी वाटर में डिप कर दिया था और उसके बाद ये तीर्थ बनाया था।
और रामेश्वरम में ही आपको हो सकता है कि इतने एक से बड़े एक चमत्कार देखने को मिले। ये देखिए, इस तरफ पूरा समुंदर, जिसका पानी सही बताऊं तो मालदीव से सुंदर है, इतना साफ है। लेकिन चमत्कार ये है कि एकदम हम जिस पॉइंट पर खड़े हैं यहाँ तक समुद्र आ रहा है। और जो ये है, ये है वो कुआं जिसमें पीने का पानी आता है, जिसको श्री राम जी ने सीता माता की प्यास बुझाने के लिए अपना तीर चलाया था।
इसके अलावा रामेश्वरम से बीस किलोमीटर दूर dhanushkodi पॉइंट पड़ता है, जहां से राम सेतु का निर्माण हुआ था। हमने लास्ट वीडियो बहुत डिटेल में उसके बारे में ऑलरेडी चैनल पे डाली हुई है। ये एक मस्ट विजिट प्लेस है अगर आप लोग रामेश्वरम आ रहे हैं, जिसके लिए आपको हम रेकमेंड करेंगे कि मॉर्निंग का टाइम सबसे बेस्ट होता है। dhanushkodi के रास्ते पे एक बहुत इंपॉर्टेंट लैंड पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, जो कि है विभीषण मंदिर, जहां पर विभीषण जी ने आकर श्री राम जी की शरण ली थी और श्री राम जी ने उनको राज्याभिषेक का वादा किया था। इन सारे पॉइंट्स के अलावा जब आप लोग रामेश्वरम एंटर करते हैं या रामेश्वरम बाहर जाते हैं तो आप pamban bridge के थ्रू ही एंट्री करते हैं और pamban bridge के थ्रू ही एग्जिट करते हैं। और उसके बारे में हमने एक पूरी डिटेल वीडियो ऑलरेडी चैनल पे डाल रखी है, लिंक ऊपर है। आप इसको डेफिनेटली पूरी वीडियो को देखिए क्योंकि एक बहुत ही हिस्टोरिक पॉइंट है और वहाँ से बहुत ही सुंदर सनसेट आप लोगों को विटनेस करने को दिखता है।
और इसके साथ हमारी रामेश्वरम सीरीज़ का एंड होता है। हमने आप लोगों को दिखाया कि आप क्या क्या प्लेसेस यहाँ डेफिनेटली कवर कीजिए। बहुत सुंदर जगह हैं, हर एक की बहुत इंपॉर्टेंट हिस्ट्री है, तो आप life once in a life time जो ट्रिप होती है इसको ज़रूर बनाएं। अगले एपिसोड में हम आप लोगों को लेके चलेंगे बहुत ही सैनिक रोड ट्रिप पे, जो हम जाएंगे यहाँ से कन्याकुमारी, और कन्याकुमारी में आपको दिखाएंगे कि आपको अपनी ट्रिप कन्याकुमारी में कैसे प्लान करनी है।